देखिए ये question है आपका example number 6.6 question है आपका a metallic rod of 1 meter length is rotated with a frequency of 50 revolution per second with one end hinged at the center and the other end at the circumference of a circular metallic ring of radius 1 meter about an axis passing through the center and the perpendicular to the plane of the ring देखिए वो क्या कह रहा है कि हमारे पास एक metallic rod है जो कि यहाँ पर rotate कर रहा है और वो जो rotate कर रहा है उसकी frequency हमें देखिए 50 revolution per second तो कोई rod अगर rotate कर रहा है इस तरीके से तो उसका कुछ ना कुछ angular velocity भी होगा angular velocity के लिए जो symbol होता है वो omega होता है तो ये जो angular velocity है इसका formula होता है 2 pi into frequency ये frequency हमें दे रखिए उसके ठीक है तो अब बच्चो ये frequency 50 revolution per second दे रही है तो यहाँ पर ये 2 pi into 50 हो जाएगा तो ये हो जाएगा आपका 50 into 200 pi radian per second radian per second इस angular velocity का SI unit होता है तो ये हमें क्या मिल गया angular velocity मिल गया क्योंकि कोई भी rod अगर rotate कर रही है तो उसके पास कुछ ना कुछ angular velocity होगा तो ये angular velocity calculate करना जरूरी था अब देखो यहाँ पर क्या कह रहा था कि ये जो rod है बच्चो यहाँ से hinsed over रहा है मतला pivoted है लेकिन वो free to rotate भी है और इसका जो दूसरा वाला end है वो इस circular metallic ring को touch कर रहा है अब देखो यहाँ पर इस circular metallic ring का जो radius दे रहा है वो दे रहा है आपका one meter और इस rod का length भी आपका one meter ही दे रहा है और यह जो rod है यहाँ पे magnetic field में क्या कर रहा है rotate कर रहा है और इस magnetic field को ऐसे काटते वे जा रहा है ठीक है और यहाँ पे जो magnetic field है बच्चो inward है इस plane और यह जो plane of paper मैं अगर ऐसे rotate कर रहा है और वो magnetic field को काटते वे अगर जा रहा है तो इस rod में EMF induced होने लग जाता है बिस वो ही EMF हमें यहाँ पर calculate करना है देखो यहाँ पर क्या कर रहा है what is the EMF between the center and the metallic ring यह जो center है और यह जो metallic ring है आपका इन दोनों point के बीच में जो EMF है वो हमें calculate करना है मतब इस rod का ही EMF हमें calculate करना है कि इसमें कितना EMF induced हो रहा है अब देखो यहाँ पर यह जो magnetic field है इतना reason आपका magnetic field का है magnetic field भी हमें दे रहा है one tesla यहाँ पर दे रहा है नहीं one tesla magnetic field ठेक है तो कोई भी rod अगर magnetic field में rotate कर रहा है तो उसमें जो EMF induced होता है उसके लिए जो हम formula use करते है वो यह formula होता है b omega r square divided by 2 r किया है बच्चों इस circular magnetic ring का radius है ठीक है अब देखो बच्चों यह formula आया कहा से मैं से direct आप इस formula में भी value पूट कर सकतो और answer निकाल सकते हो तो बहुत easy हो जाएगा तो यहाँ पर यह formula दे रहा हमारा अब यह formula यहाँ पर डिराइव करते वे दिखा रहा है इसलिए मैं यह derivation से मतब कैसे इस तरीक से इसे derive किया गया है वो मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले otherwise आप इसे direct value पूट करके भी इसे solve कर सकते हो तो देखो इससे समझने के लिए देखो मैंने यहाँ पर यह दो figure ले रहे है ध्यान से देखिएगा इसे फिर आपको confusion नहीं रहेगा देखो बच्चों जैसे यह rod है इसका length कितना L है और यह V velocity से ऐसे constant velocity से ऐसे move कर रहा है अब यह आपका यहाँ पर magnetic field यहाँ पर cross बना रहा है मतलब magnetic field inward है और अगर कोई rod ऐसे किसी given magnetic field को ऐसे काटते वे अगर जा रहा है और बच्चों velocity length और magnetic field अगर आपस में mutually perpendicular है और कोई rod अगर किसी magnetic field को अगर काटते वे जा रहा है तो उस rod में EMF induced होने लगता है और उस rod में EMF induced यूज हो रहा है उसके formula BVL होता है यह वाला formula यूज किया जाता है लेकिन सर्थ यह है कि magnetic field, velocity और length आपस में mutually perpendicular होने चाहिए अगर यह तीनों के तीनों आपस में mutually perpendicular नहीं है तो तब दूसरा formula यूज किया जाता है तो देखो यहाँ पर velocity की direction यह है length यह है length यह है आपका length vector यह है अब magnetic field अंदर की तरफ है तो तीनों यह है mutually perpendicular है और अगर मैं इसका कोई एक छोटा सा portion लूँ इसका भी अगर छोटा सा portion लूँ तो इस वाले portion की velocity भी वी होगी इस वाले portion की velocity भी क्या होगी वी होगी अब देखो बच्चों अगर मैं इस rod की बात करूं question तो हमारा य इस rod के लिए अगर मैं छोटा सा portion लेता हूं और यहां पर भी एक छोटा सा portion लेता हु हो तो इस वाले portion की velocity का direction यह होगा और इसकी velocity का direction यह है तो दोनों parallel है लेकिन इसकी velocity अलग होती है इसकी velocity अलग होती है इसलिए बच्चों इस rod का EMF निकानने के लिए हम इस formula को use नहीं कर सकते, actual में क्या चीज़ है देखो इस portion, यह वाला जो portion है इसकी जो velocity calculate करने के लिए जो formula होता है V is equal to omega into r होता है omega मतलब angular velocity यहाँ पर जो यह rotate कर रहा है, omega angular velocity से rotate कर रहा है, जो कि हमने यहाँ पर यह calculate की थी angular velocity यह 100 pi radian per second, टेक है अब यह r गया होता है, r का मतलब होता है, इस portion का यहाँ center से distance, देक है मालो यह r है उसी तरीके से बच्चों, तो r into omega करोगे तो इस portion की velocity में आपको मिल जाएगी, यहाँ पर ऐसे यह इस तरीके से rotate कर रहा है, तो यह portion इस circular path में move कर रहा होगा, और यह वाला portion इस वाले circular path में move कर रहा होगा, समझ रहो ना, अब देखो, यहाँ पर यह वाला portion है, बच्चों, इसका जो center से, जो distance से वो जादा है, तो मतलब इस portion का, जो r का value होगा, वो जादा होगा, तो यह वाला portion, जैसे मालो, ऐसे ऐसे पुरा एक चकर complete करने में, उसने t time लिया, तो यह वाला portion भी एक चकर complete करने में t ही time लेगा, लेकिन यह वाला portion ज़्यादा distance cover कर रहा है, और यह वाला portion कम distance cover कर रहा है, तो यह वाला t time में जादा distance cover कर रहा है यह T time में कम distance cover कर रहा है तो इसका velocity क्या होगा जादा होगा समझ मारा है तो देखो इसका velocity अलग है इसका velocity अलग है मतलब यह constant velocity से ही move कर रहा होगा यह भी constant velocity से ही move कर रहा हो मतलब उनकी velocity का magnitude constant होगा direction तो अलग-अलग होगा लेकिन magnitude constant होगा लेकिन बचों इसका लेकिन हम इस rod के लिए ये formula यूज नहीं कर सकते इस rod का EMF निकालने के लिए ये formula यूज नहीं कर सकते तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा सबसे पहले इतने छोटे से portion का EMF calculate करना पड़ेगा तो ये जो इतना छोटा सा portion है इसका मैंने length माल लिया DR तो इसका जो ये DR है और इसकी जो velocity है माल लो V है और यहाँ पी जो magnetic field है वो B है और ये तीनों की तीनों की आपस mutually perpendicular है देखो DR ये length हो गया velocity ये हो गया magnetic field अंदर की तरफ है तो तीनों की है mutually perpendicular है जैसे ये थे mutually perpendicular अर यहाँ पी ये इसकी velocity का magnitude है वो भी constant है तो इस portion का EMF calculate करने के लिए मैं इस वाले formula की help ले सकता हूँ जैसे ये formula क्याता E is equal to BVL था ना तो इसकी मैं help ले सकता हूँ तो मैं क्या करूँगा पहले इस छोटे से portion का EMF calculate करते है तो उसे मैं बोल रहाँ DE मतलब छोटा सा EMF DE मतलब छोटा से EMF is equal to magnetic field क्या है B इसका जो velocity है छोटे से portion का कितना है V तो V आ जाएगा और इस छोटे से portion का जो length है वो कितना है DR है लेंथ कितना है DR है इतना समझ मागिया तो DE is equal to हम लिखेंगे B और V is equal to कितना है तो OMEGA into R ये वाला जो portion है अभी R distance पर ठीक है तो यहाँ पर V is equal to हो जाएगा आपका OMEGA into R अई हो जाएगा आपका DR तो इसे क्या अगरो integrate करते हो अब देखो पुचो यह जो R है ये continuously change हो रहा है देखो ये वाला जो portion है ये तो R distance पर है लेकिन ये वाला जो portion होगा उसका R का value कुछ और होगा यहाँ पर अगर कोई दूसरा छोटा portion लेता हो तो उसका R का value क्या होगा? R is equal to capital R होगा और यहाँ पर अगर मैं छोटा सा portion लेता हो तो उसका r का value क्यों होगा r is equal to 0 होगा क्योंकि वो center में लाए कर रहा होगा तो यहाँ पर r के लिए हम limit लिखेंगे r is equal to 0 to r is equal to capital r बस यही लिखना है अब देखो integration of d e क्या हो जागा यह total e mf मिल जाएगा हमें is equal to यह b constant है angular वाला 100 d b constant है तो यह तो integration के बाहर आजाएगा तो यहाँ पर यह आपका r dr रह जाएगा r is equal to 0 r is equal to capital r इतना आपको समझ भारा होगा तो e is equal to b omega और यह जो होता है आपका integration r dr जो होता है इसका जो formula होता है बच्चों वो होता है आपका r square divided by 2 तो यहाँ पर आजाएगा आपका r square divided by 2 और यहाँ पर यह r is equal to 0 भी आएगा और यहाँ पर r is equal to यह capital r भी आएगा तो e is equal to b omega small r की जगा हमें capital r लिखे divided by 2 फिर minus आएगा और यह small r की है 0 है तो यहाँ पर 0 लिखे 0 square divided by 2 तो finally e is equal to b omega capital r square divided by 2 तो यह आपका total emf का formula है जो कि यहाँ पर लिखा हुआ था तो इस तरीके से derive हो गया है अब हमें just यहाँ पर value ही put करनी है बाकी कुछ नहीं करना है तो को magnetic field कितना दे रहा है 1 दे रहा है angular velocity कितना दे रहा है 100 pi दे रहा है 100 into pi pi का value होता है 3.14 into radius कितना दे रहा है 1 meter तो 1 into 1 divided by 2 तो यह हो गया आपका 50 50 into 3.14 कितना होता है यह आपका emf आगे आठेक है इसकी value होती है 157 volt तो यह induced emf आपका calculate हो गया है